Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे cosmetic as a OTC drugs. OTC मतलब कि ओवर द काउंटर की जो डायरेक्टली आपको बिना किसी प्रिस्क्रिप्शन के PHARMACY पर से मिल जाता है कि जब कोई आप मेडिकल स्टोर पे जाते हैं, PHARMACY पे जाते हैं, तो डायरेक्टली ये प्रोडक्ट्स आपको बिना किसी प्रिस्क्रिप्शन के मिल जाते थे, इनको हम OTC ड्रग्स कहते हैं। तो उसी तरह से COSMETICS में भी ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं कि जो डायरेक्टली आप परचेस करते हैं ओवर द काउंटर और उनके बहुत सारे अलग-अलग मेडिसिनल बेनिफिट्स होते हैं। तो उसी के बारे में हम जानेंगे ये वीडियो लेक्चर में कि जिसको कहा जाता है क्वाजी ड्रग्स, कि cosmetic as a quasi drug products कि जिनके मेडिसिनल बेनिफिट्स भी हो और साथों साथ बिना किसी प्रिस्क्रिप्शन के डायरेक्टली आप उसको परचेस कर सकते हैं। तो जानते हैं डिटेल के में ये OTC drugs के बारे में कि जो cosmetic as a OTC drugs, the expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for being 1 lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए study material, test series, video lecture PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो डाउनलोड करें एंड्रॉयड एप्लीकेशन, आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से डाउनलोड करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो सबसे पहले जो नॉर्मल COSMETICS प्रिपरेशन से उनके बारे में आप अपना कॉन्सेप्ट क्लियर कर ले कि जो नॉर्मल COSMETICS क्या है। तो नॉर्मल COSMETICS मतलब कि ऐसे प्रोडक्ट की जो आप अपना आउटर अपीयरेंस, कि ये वाला वो जो मैं वर्ड लिख रहा हूँ कि आउटर लुक जो आपका है उसको एनहांस करने के लिए जो आप प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं उनको हम कह सकते हैं COSMETICS. तो उनके जो एग्जांपल आप देख सकते हैं कि जो आप कोई आईलाइनर यूज़ कर रहे हैं, लिपस्टिक यूज़ कर रहे हैं, फिर ये और नेल पेंट वगैरह यूज़ कर रहे हैं, पाउडर्स वगैरह यूज़ कर रहे हैं, तो ये सब प्रोडक्ट्स जो है वो हम कॉस्मेटिक के अंडर में रखेंगे कि जो सिर्फ आपका आउटर लुक या फिर आउटर अपीयरेंस जो है वो एनहांस करते हैं, उनका मेडिसिनल कोई बेनिफिट नहीं है। तो जो कॉस्मेटिक वर्ड है उसको सबसे पहले समझिए। तो term cosmetic have been derive from the term cosmetikos, कि कॉस्मेटिकोस जो वर्ड है उसका मतलब होता है स्किल टू डेकोरेट। अब यहाँ पे ये जो स्किल है वो किसको डेकोरेट करनी है, तो आपकी जो बॉडी है और आपके जो बॉडी के अलग-अलग पार्ट्स हैं कि इनको डेकोरेट करने के लिए जो आप अलग-अलग प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं उनको हम कहेंगे COSMETICS. मतलब कि यहाँ पे जो कॉस्मेटिक का मीनिंग बनता है that is only for the decoration, कि जैसे आप कोई रूम डेकोरेट करते हैं तो रूम डेकोरेशन में सिर्फ क्या होता है कि उसका आउटर लुक अपीयरेंस जो है, आउटर लुक या फिर आउटर अपीयरेंस आप एनहांस कर सकते हैं, लाइक उसके ऊपर आप कलर्स वगैरह करते हैं, अलग-अलग जो बलून्स वगैरह समझो लगाते हैं, अलग-अलग आर्टिकल्स ऐसे लगाते हैं कि जो एक डेकोरेशन का काम करता है। उसी तरह से आपकी बॉडी को अट्रैक्टिव दिखाने के लिए, उसका लुक अपीयरेंस करवाने के लिए, उसको डेकोरेट करने के लिए जो प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं एज वेल एज जो स्किल है वो हम कहते हैं COSMETICS. तो cosmetic is the art of decorating yourself to look the beautiful, के सुंदर दिखने के लिए साथों साथ आपके जो लुक है उसको एनहांस करने के लिए जो हम प्रोडक्ट्स वगैरह यूज़ करते हैं तो उसको हम कहेंगे कॉस्मेटिक की एक कॉस्मेटिक आर्ट भी है और साथों साथ ऐसे प्रोडक्ट्स की जो यूज़ किए जाते हैं to decorating yourself to look beautiful, कि आपको सुंदर दिखना है, आपका अपीयरेंस एनहांस करना है, तो उसके लिए जो प्रोडक्ट यूज़ किए जाते हैं, लाइक लिप्स को अट्रैक्टिव बनाने के लिए आप लिपस्टिक यूज़ करते हैं, नेल को अट्रैक्टिव करने के लिए नेल पेंट वगैरह यूज़ करते हैं, आइज़ के अट्रैक्टिवनेस के लिए आप आई लाइनर्स वगैरह यूज़ करते हैं, मस्करा यूज़ करते हैं, आईब्रो पेंसिल्स यूज़ करते हैं। तो ये सब हो गए COSMETICS. अब बात आती है उनके प्रॉपर डेफिनेशन की। तो COSMETICS मतलब कि ऐसे आर्टिकल, ऐसे प्रोडक्ट्स कि जो रब किए जाते हैं। कि लाइक मैं यहाँ पे एक प्रोडक्ट का एग्जांपल ले लूँ कि ये जो पॉन्ड्स का कोई आप क्रीम या फिर लोशन ले रहे हैं तो उसको आप आपके स्किन ऊपर रब कर सकते हैं, उसको पोर कर सकते हैं। फिर ये पॉन्ड्स के मैं पाउडर का एग्जांपल ले लूँ तो उसको आपके बॉडी ऊपर स्प्रिंकल कर सकते हैं और उसको स्प्रे कर सकते हैं कि उसी का आपने कोई स्प्रे वगैरह लिया है तो वो आपकी बॉडी ऊपर आप स्प्रे करेंगे या फिर इंट्रोड्यूस करेंगे इनटू और otherwise apply to any part of the human body. क्या आप आपकी बॉडी के ऊपर अप्लाई करेंगे या फिर बॉडी के अंदर इंट्रोड्यूस करेंगे, और उनका मेन पर्पस होगा क्लेंजिंग का हो सकता है, ब्यूटीफाइंग का हो सकता है एंड प्रमोटिंग द अट्रैक्टिवनेस और अल्टरिंग द अपीयरेंस। कि आपका जो आउटर अपीयरेंस है उसको एनहांस करेगा, साथों साथ अट्रैक्टिवनेस को प्रमोट करने के लिए, एनहांस करने के लिए ये प्रोडक्ट्स यूज़ किए जाते हैं। And include any article intended for use as a component of cosmetic, कि जो स्किल है आपका डेकोरेशन करने का उसके अंदर जो भी कोई कंपोनेंट यूज़ होता है वो सभी को हम कहते हैं COSMETICS. कि आप ये जो लिपस्टिक का प्रिपरेशंस देख सकते हैं, नेल पेंट देख सकते हैं, फिर ये जो ब्रश यूज देख सकते हैं कि जो पाउडर्स वगैरह को और जो मेकअप प्रिपरेशंस को आपके फेस ऊपर या फिर जो अलग-अलग बॉडी पार्ट्स के ऊपर अप्लाई करने के लिए आप जो है उसको यूज़ करते हैं। तो ये हो गए COSMETICS की जो सिर्फ आउटर अपीयरेंस को एनहांस करने के लिए यूज़ किया जाता है, उनका इंटरनली ऐसा कोई मेडिसिनल बेनिफिट्स नहीं है कि सिर्फ स्किल प्रोवाइड करते हैं डेकोरेशन के लिए, अलग-अलग प्रोडक्ट्स प्रोवाइड करते हैं कि जिसको कहा जाता है स्किल टू डेकोरेट। तो अब जो मतलब है कि cosmetic as a quasi, that means उसका मतलब क्या हुआ, तो quasi drugs are a product that are somewhere between the cosmetics and pharmaceutical, कि एक साइड आपके ये COSMETICS प्रोडक्ट है और दूसरी साइड ये है फार्मास्यूटिकल्स। तो COSMETICS के अंदर जो है आप देख लो, मैं सिंपल एक एग्जांपल लेता हूँ, लिपस्टिक का एग्जांपल मैं यहाँ पे ले रहा हूँ कि जो लिपस्टिक है वो समझो कि कॉस्मेटिक प्रिपरेशन के अंदर हम इंक्लूड कर रहे हैं, वो आप सभी को पता है। फार्मास्यूटिकल्स के अंदर अब क्या आएगा कि कोई टैबलेट के लाइक पैरासीटामोल है, तो पैरासीटामोल का जो टैबलेट है उसको मैं कंसीडर करूँगा एज अ फार्मास्यूटिकल। तो ये दोनों के जो सेंटर के अंदर जो प्रोडक्ट रहेगी कि cosmetic as well as pharmaceutical का कॉम्बिनेशन भी कह सकते हैं कि जिसको कॉस्मेस्यूटिकल्स हम कह सकते हैं, या फिर इन दोनों के जो सेंटर में जो प्रोडक्ट बनेगी कि ना ही वो कॉस्मेटिक ना ही फार्मास्यूटिकल, बट दोनों के बीच में कि somewhere between the cosmetic and pharmaceutical, या फिर दोनों का कॉम्बिनेशन कि कॉस्मेटिक के तौर पे भी एज वेल एज फार्मास्यूटिकल दोनों के तौर पे ये काम करेंगे, that means cosmetics as a quasi. तो उसको क्वाजी कॉस्मेटिक जो है वो हम कह सकते हैं और उनको दूसरे वर्ड में कॉस्मेस्यूटिकल्स भी कह सकते हैं because दोनों के सेंटर में रहेगा। तो उसका एग्जांपल यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो, अ, फेस सीरम जो है कि जिसके अंदर विटामिन सी है, तो उसके अंदर क्या होगा कि vitamin C as well as इसके अंदर जिंजर वगैरह समझो इंक्लूडेड किया हुआ है, टर्मेरिक्स वगैरह इंक्लूड किया है, लेमन्स वगैरह है समझो। तो ये एक टाइप का जो थेराप्यूटिक भी उसका बेनिफिट्स मिलेगा आपके स्किन को और साथों साथ कॉस्मेटिक का भी काम करेगा। तो दोनों उसके बेनिफिट्स यहाँ पे इंक्लूड होते हैं। तो उसके कारण उनको क्या जाता है, कहा जाता है कि cosmetic as a OTC quasi drug products, कि कॉस्मेस्यूटिकल्स ऐसे प्रिपरेशंस की जो आप मेडिसिनल भी यूज़ कर सकते हैं एज वेल एज कॉस्मेटिकल के तौर पे भी, और वो not only the outer appearance improve करेंगे but they also improve the internal appearance of the skin, कि अंदर से स्किन को और ज़्यादा एट्रैक्टिव बनाने का काम करेंगे और साथों साथ उनके मेडिसिनल भी बेनिफिट्स रहेंगे। तो ये आपका कॉन्सेप्ट कि कॉस्मेटिक समझो कि लिपस्टिक है, फार्मास्यूटिकल पैरासीटामोल है, तो इन दोनों के बीच में ऐसे कोई प्रिपरेशंस की जो मेडिसिनल इफेक्ट्स भी रखती है और साथों साथ उनके अंदर COSMETICS टाइप के इंग्रेडिएंट्स भी प्रेजेंट है, तो उसको हम कहेंगे कि QUASI DRUGS PRODUCTS। तो ये कॉन्सेप्ट यहाँ पे आपका जो है वो क्लियर हो रहा है। So they have received the necessary permits required under the aforementioned law regarding their specific effects, कि जो अलग-अलग अप्रूवल्स लेने होते हैं गवर्नमेंट के तौर से कि प्रोडक्ट को मार्केट के अंदर लॉन्च करने के, लाइक आपको ये विटामिन सी का जो सीरम है उसको मार्केट के अंदर लॉन्च करना है, तो जो प्री जो परमिट्स लेनी होती है कि पहले से ही आपने इसे परमिट्स लेकर कर रखी है कि जो डायरेक्टली मार्केट के अंदर आप जो उसको लॉन्च करते हैं और ये डायरेक्टली अवेलेबल रहेगा ओवर द काउंटर बिना प्रिस्क्रिप्शन के कि no need of prescription, no R X, prescription की कोई ज़रूरत नहीं है। डायरेक्टली आप उसको ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं, ऑफलाइन भी परचेस कर सकते हैं, प्रिस्क्रिप्शन वगैरह की कोई ज़रूरत नहीं है। तो उसका एग्जाम्पल हुआ ये विटामिन सी की, जिसको हम एस्कॉर्बिक एसिड कहते हैं, उसका कंटेनिंग ये सीरम। तो ऐसे बहुत सारे सीरम आप समझो कि गूगल पे सर्च करोगे तो भी मिल जाएंगे कि जो डायरेक्टली आप जो है वो ऑर्डर कर सकते हैं online as well as offline भी आप जो है वो डायरेक्टली PHARMACY पर से परचेस कर सकते हैं। तो अब डिफरेंस समझिए कि cosmetic versus quasi that means. तो सबसे पहले ये डायग्राम समझिए कि जो है नॉर्मल COSMETICS, तो ये नॉर्मल COSMETICS जो है वो सिर्फ आउटर लुक के लिए है। किस टाइप के लुक के लिए है? सिर्फ आउटर लुक के लिए, कि आपकी बॉडी को सिर्फ बाहर से ही डेकोरेट करते हैं, डेकोरेशन जो करते हैं बट सिर्फ बाहर से। कि लाइक आपने नेल पेंट यूज़ की है तो ये जो नेल पेंट है वो नेल को जो है वो सिर्फ कैसा डेकोरेशन देगी? आउटर डेकोरेशन। उसी तरह से जो लिपस्टिक समझो है तो वो आपके लिप्स को आउटर अपीयरेंस देगी, आउटर बाहर से उसको एनहांस करेंगे लुक को। जबकि ये जो क्वाजी OTC COSMETICS कहे जाते हैं तो उनकी इफेक्ट रहती है इंटरनली। तो ये खास लग, ये आप पॉइंट लिख सकते हैं कि इनकी इफेक्ट जो है वो हम समझे कि कंपैरिजन करें इफेक्ट्स की, तो ये इंटरनली अंदर से ही इफेक्ट देते हैं, जबकि नॉर्मल कॉस्मेटिक जो है वो हम कह सकते हैं कि एक्सटर्नल, कि सिर्फ बाहर से ही जो है अपना इफेक्ट देते हैं कि बाहर से ही आपकी स्किन को डेकोरेट करेंगे, उनका इंटरनली कोई बेनिफिट नहीं है। जबकि ये क्वाजी OTC COSMETIC, जैसे कि आप यहाँ पर देखो विटामिन सी का सीरम हमने ले लिया, उसके बाद ये ओनियन का जो शैम्पू वगैरह आता है उसका कंटेनिंग हेयर ऑयल्स वगैरह के प्रिपरेशंस आते हैं, कंडीशनर्स वगैरह आते हैं। उसके अलावा हिमालय का एंटी हेयर लॉस क्रीम आप देख सकते हैं कि जो क्रीम बेस उसका हो गया तो कॉस्मेटिक हो गया, और साथ में उसके अंदर ऐसे इंग्रेडिएंट ऐड किए हुए हैं कि जो हेयर लॉस को प्रिवेंट करवाने के लिए यूज़ किया जाए, कि हेयर लॉस की जिसको हम एलोपेसिया की कंडीशन कहते हैं कि loss of hair that means alopecia, और एलोपेसिया को ट्रीटमेंट के लिए डायरेक्टली आप ओवर द काउंटर ये प्रोडक्ट को परचेस करते हैं बिना किसी प्रिस्क्रिप्शन के। तो ये हो गया मेडिसिनल बेनिफिट्स उसका। साथों साथ ये जो आप एक्स वगैरह के डिओड्रेंट्स यूज़ करते हैं, एंटी परस्पायरेंट्स यूज़ करते हैं, साथों साथ डव का भी आता है प्रिपरेशन, नाइसिल पाउडर यूज़ करते हैं, सनस्क्रीन लोशंस वगैरह यूज़ करते हैं। तो ये सभी क्वाजी OTC COSMETICS हुए कि जो directly over the counter available है एज वेल एज उनके मेडिकेटेड बेनिफिट से कि मेडिकेटेड रहेंगे ये एंड they are, और ये कॉस्मेटिक नो मेडिकेटेड कि यहाँ पे कोई मेडिसिन अवेलेबल नहीं है उनके अंदर, no any medicated, these are the medicated. तो ये सिंपल कॉन्सेप्ट है कि कॉस्मेटिक वर्सेस क्वाजी प्रोडक्ट्स का। तो cosmetic as a quasi and OTC drugs, that means pharmaceutical affairs law defines the cosmetic drugs and item for the purpose of first preventing the nausea and other discomfort. Even कई बार आपको नोजिया जैसी कंडीशन फील होती है कि जी मचलता है आपका, तो डायरेक्टली आप ओटीसी कोई एंटी इमेटिक को परचेस करते कि जिससे नोजिया वॉमिटिंग प्रिवेंट हो जाए, तो उसको भी क्वाजी ड्रग्स कहे जाएंगे। उसके अलावा कि जो हीट रैशेस है, सोरनेस वगैरह को प्रिवेंट करने के लिए आप कोई पाउडर यूज़ करते हैं, कोई टैबलेट डायरेक्टली ओटीसी परचेस करते तो वो भी, अ, ओटीसी ड्रग कही जाएगी, quasi OTC drugs. Enhancing as well as encouraging hair growth और रिमूविंग हेयर, कि हेयर रिमूविंग के लिए एज वेल एज हेयर के ग्रोथ के लिए जो आप ओटीसी प्रोडक्ट डायरेक्टली परचेस करते without any type of prescription. Exterminating and preventing mice, flies, mosquito, fleas वगैरह के, जैसे कि आप, अ, गुड नाइट वगैरह यूज़ करते हैं, एज वेल एज जो ऑल आउट के प्रिपरेशन से मैक्सो है, मॉर्टिन, बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट है कि जो आप ये जो माइस होते हैं, फ्लाइज वगैरह, मॉस्किटो वगैरह से अपनी बॉडी को प्रिवेंट करवाने के लिए यूज़ करते हैं। And treatment and prevention of skin damage, कि कई बार जो स्किन हमारी डैमेज होती है कि यूवी लाइट्स के कारण आपको ऐसा लगता है कि आपकी स्किन डैमेज होती है, तो आप सनस्क्रीन लोशन यूज़ करते हैं, तो वो सब इंक्लूड होगा as a cosmetic, as a quasi and OTC drugs. तो सबसे पहले स्पेशली जो COSMETICS AS QUASI के अंदर इंक्लूड होते हैं कि cosmetic as a quasi as well as OTC over the counter, तो उसका सबसे पहले जो एग्जाम्पल है that is skin lightening और वाइटनिंग क्वाजी ड्रग्स, कि बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स के वो ऐसा क्लेम करते कि वो आपके स्किन को लाइट करेगा, वाइटनिंग करेगा। तो ऐसे प्रोडक्ट यहाँ पे आप देख सकते हो कि face and body whitening cream यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसके अलावा जो विटामिन सी के सीरम वगैरह भी, डार्क सर्कल वगैरह है, आपको स्किन के ऊपर ऐसे पैचेस वगैरह हुए हैं, डार्क स्पॉट्स वगैरह, तो उनको रिमूव करने के लिए एज वेल एज स्किन को और ज़्यादा लाइटनिंग करवाने के लिए, उसको ग्रो करवाने के लिए, उसका जो ग्लो है वो एनहांस करवाने के लिए जो आप ये प्रोडक्ट्स यूज़ करते तो वो भी कहे जाएंगे कॉस्मेटिक एज अ क्वाजी। उसके अलावा anti perspirants for external use, देखो कि ये समझो कि आपको ज़्यादा पसीना होता है, कि जो हम कहते हैं कि हाइपर हाइड्रोसिस का जो प्रॉब्लम होता है, कि जिसको कहा जाता है एक्सेसिव स्वेटिंग, एक्सेसिव स्वेटिंग मतलब कि पसीना आपको ज़्यादा आ रहा है, ऐसे कंडीशन में जो ओवर द काउंटर जो आप डायरेक्टली ऐसे एंटी परस्पायरेंट्स वगैरह परचेस करते हैं, ये जो तीनों प्रोडक्ट जो है वो एंटी परस्पायरेंट्स का ये जो काम करेगी कि एक्स के अंदर है, डव, स्क्वेव वगैरह के अंदर ऐसे बहुत सारे एंटी परस्पायरेंट है कि जो एक्सटर्नल प्रिपरेशंस के लिए यूज़ किया जाता है कि डायरेक्टली आप आपके बॉडी के ऊपर अप्लाई करते हैं उनको एज अ एंटी परस्पायरेंट। फिर बात करें तीसरे की product for heat rashes and skin erosion treatment, कि कई बार आप देखते हैं कि समर के सीज़न में गर्मियों के अंदर जो हीट के कारण जो रैशेस डेवलप होते हैं जिसको प्रिकली हीट कहा जाता है, तो उसको ट्रीट करने के लिए डायरेक्टली आप ऐसे नाइसिल है, डर्मिकुल वगैरह जैसे पाउडर्स यूज़ करते हैं, तो वो भी COSMETICS हुए OTC DRUG PRODUCTS के तौर पे कि वो ओवर द काउंटर ड्रग का काम करेंगे और कैटेगराइज होंगे, कॉस्मेटिक के अंदर ही कैटेगराइज करे जाएंगे, बट उनके मेडिकेटेड बेनिफिट्स हैं। फिर माउथ फ्रेशनर्स का आप एग्जांपल देख सकते हैं कि ये जो माउथ फ्रेशनर्स वगैरह जो आप यूज़ करते हैं कि कॉलगेट का आता है, फिर डायरेक्टली आप उसको इंटरनल यूज़ करते हैं कि ओरल कैविटी के अंदर सिर्फ एज अ माउथ फ्रेशनर के तौर पे आप उनको जो है वो यूज़ करते हैं। उसके अलावा एग्जांपल देखो कि एंटी हेयर लॉस प्रोडक्ट, कि एंटी हेयर लॉस में आप हिमालय का ये क्रीम देखिए कि एंटी हेयर लॉस की जो एलोपेसिया की ट्रीटमेंट करेगा, कि जो हेयर लॉस वगैरह होते हैं, एक्सेसिव हेयर लॉस होते हैं, तो उसको प्रिवेंट करवाएगा। और साथ ही हेयर ग्रो करवाने के लिए आप देख सकते हैं कि ओनियन हेयर ऑयल है, उसका शैम्पू वगैरह है एंड कंडीशनर का ये पूरा किट अवेलेबल होता है कि जो एंटी हेयर लॉस प्रोडक्ट के तौर पे काम करता है। तो वो एज अ कॉस्मेटिक भी कहा जाएगा कि आपके हेयर्स का आउटर अपीयरेंस भी एनहांस करेंगे, एज वेल एज इंटरनली भी उनको जो है वो इतना स्ट्रेंथ प्रोवाइड करेंगे कि जिसके उनका हेयर फॉल वगैरह ना हो। तो उनके कॉस्मेटिक भी बेनिफिट है, फार्मास्यूटिकल भी बेनिफिट है, जिसके कारण उनको cosmeceuticals as well as cosmetic as a quasi हम कह सकते हैं। हेयर डाइज के अंदर देखो तो गार्नियर वगैरह के आप यूज़ कर सकते हैं, ये नेचुरल कलर के अंदर भी आते हैं एज वेल एज ये सिंथेटिक्स कलर्स के अंदर भी होते हैं कि जो ब्लीचिंग के लिए as well as hair dye के लिए डाई रिमूविंग प्रोडक्ट्स दोनों यहाँ पे इंक्लूड हो जाते हैं। फिर बात आती है डेपिलेटरीज की, कि जो कहा जाता है हेयर रिमूवर्स, कि हेयर को रिमूव करने के लिए, कि जो एक्सटर्नल हेयर है आपके अनवांटेड बॉडी पार्ट्स के ऊपर, तो जो अनवांटेड हेयर से कि कुछ ऐसे बॉडी पार्ट्स पे है कि जिसको आप अनवांटेड गिनते हैं, तो उनको रिमूव करने के लिए डेपिलेटरीज प्रिपरेशंस यूज़ की जाती है कि जाए ये पॉपुलर प्रिपरेशन जो आप देख रहे हैं वीट का, फिर ये नायर का जो प्रिपरेशन आता है कि वो भी हेयर रिमूवर लोशन के तौर पे काम करता है। ये जो क्रीम है तो ये भी कॉस्मेस्यूटिकल्स हम कह सकते हैं। फिर popular cosmetic as a quasi कि जिसके अंदर एंटी एक्ने प्रोडक्ट्स आते हैं कि रिंकल्स वगैरह को कम करने के लिए, कि ओले के अंदर उसका अवेलेबल होता है, लॉरियल पेरिस के अंदर है। तो ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट्स की जिसको हम कहते हैं कि कॉस्मेस्यूटिकल्स कहे जाएंगे। Toothpaste and anti cavity as well as जो टूथ वाइटनिंग की जो कॉलगेट का आप देखो, नॉर्मल कॉलगेट तो आप यूज़ करते हैं, बट ये है स्पेशल विजिबल वाइट, मतलब कि जो टीथ ऊपर कोई स्टेन्स वगैरह है और उसको समझो कि नेचुरली आपको वाइटनिंग प्रोवाइड करनी है तो उसके लिए आप ये कॉलगेट विजिबल वाइट्स वगैरह जैसे टूथपेस्ट यूज़ करते हैं, एंटी कैविटीज़ प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं। फिर बात आती है टॉपिकल एंटी फंगल्स कि डायरेक्टली आप समझो कि क्लोट्राइमाजोल के पाउडर्स आते हैं, सैलिसिलिक एसिड्स के पाउडर्स वगैरह आते हैं कि जो मेडिकेटेड पाउडर्स रहते हैं कि जो फंगल इन्फेक्शन स्किन डिसीज़ को ट्रीट करने के लिए यूज़ करते हैं हम, तो वो डायरेक्टली आप परचेस करते हैं, उनमें कोई आप प्रिस्क्रिप्शंस वगैरह की ज़रूरत नहीं रहती। फिर ऐसे कुछ एंटी माइक्रोबियल प्रोडक्ट्स होते हैं, एस्ट्रिंजेंट्स के तौर पे लैक्टोकैलेमाइन है कि जो कैलेमाइन लोशन की जो हम बात करते हैं कि जो कैलेमाइन है और उसका जो लोशंस या फिर क्रीम्स वगैरह होते हैं वो एस्ट्रिंजेंट्स के तौर पे काम करते हैं। एंटी डैंड्रफ शैम्पू मार्केट में अवेलेबल होते हैं कि जो डैंड्रफ को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है वो शैम्पू भी है, साथों साथ डैंड्रफ भी क्लियर करेंगे तो दोनों उनके कॉम्बिनेशन हो गए यूज़। हेयर ग्रोथ के प्रोडक्ट्स की जो आपकी हेयर ग्रोथ करवाते हैं, नेल बाइटिंग प्रोडक्ट्स की जो इसको नेल बाइटिंग की हैबिट्स है तो उनको कम करवाने के लिए यूज़ किए जाते हैं। फिर सोराइसिस के लिए कि ये आप देखो कि multi symptom psoriasis relief cream कि इसमें कोई आपको प्रिस्क्रिप्शन की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली आप उसको ओवर द काउंटर परचेस कर सकते हैं, ऑनलाइन परचेस कर सकते हैं कि जिसके अंदर रहता है ये थ्री परसेंट सैलिसिलिक एसिड। उसी तरह से स्किन ब्लीचिंग के लिए तो आपने ये वाला प्रोडक्ट तो खास करके कई बार यूज़ किया होगा कि जिसको fame fairness natural bleach product आती है कि जिसके अंदर एमोनिया नहीं रहता और अलग अलग फ्लेवर्स के अंदर एज वेल एज उसके फ्रेगनेंसेस के अंदर ये अवेलेबल होता है कि सैफरॉन है, गोल्ड वगैरह है। उसके अलावा सनस्क्रीन लोशंस आप देखें तो सभी टाइप के स्किन के लिए all type of skin UVA and UVB broad spectrum protection यहाँ पे लिखा है। तो ये क्या करेगा, स्किन को जो है वो प्रिवेंट करेगा डैमेज होने से, प्रिवेंट द स्किन डैमेज कि स्किन जो डैमेज होती है आपकी यूवी लाइट से तो उसको ट्रीट करता है ये, एज वेल एज प्रिवेंट भी करता है।
फिर बात आती है टॉपिकल एनाल्जेसिक की कि डायरेक्टली आप डाइक्लोफेनेक्स के जेल्स वगैरह है वगैरह यूज़ करते हैं टॉपिकली। फिर आपने उसका फेमस ब्रांड देखा होगा कि मूव है, रैनबैक्सी वॉलिनी वगैरह है। फिर वार्ट रिमूवर, ये वाला देखो लिक्विड वार्ट रिमूवर प्रोडक्ट है कि जो वार्ट्स वगैरह जो होते हैं लेग्स के ऊपर एज वेल एज हैंड के ऊपर, तो उसको रिमूव करने के लिए डायरेक्टली ये प्रोडक्ट्स जो है वो परचेस किए जाते हैं। तो अब जो हमें नेक्स्ट टॉपिक जो समझना है कि जो OTC ड्रग्स जो होती है और क्वाजी ड्रग्स, उन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है। तो सबसे पहले मैं जो ये सेकंड वाली स्लाइड आपको दिखाता हूँ तो उससे आपको पता चल जाएगा कि OTC ड्रग का समझो कि आपको एग्जाम्पल पता है और जो क्वाजी जो COSMETICS है उसका आपको एग्जाम्पल पता हो तो आसानी से ये डिफरेंस जो है वो आप समझ पाओगे। तो OTC ड्रग्स के एग्जाम्पल रहते हैं कि पैरासीटामोल के टैबलेट्स है, एंटासिड के सिरप्स वगैरह है टैबलेट्स है कि जो आप ओवर द काउंटर परचेस करते हैं बिना किसी प्रिस्क्रिप्शन के। तो ये वाला देखो कि एंटासिड जेल्यूसिल जो आप यूज़ करते हैं तो ये OTC ड्रग्स कहे जाएंगे। फिर पैरासीटामोल भी OTC ड्रग है। ऐसे बहुत सारे दूसरे भी मेडिकेशन है कि जो डायरेक्टली आप बिना किसी प्रिस्क्रिप्शन के परचेस करते हैं। और उसी के सामने COSMETICS के अंदर हम देखें कि जो OTC अवेलेबल है और उनके मेडिकेटेड भी इफेक्ट है, तो उसके अंदर विटामिन सी का सीरम है, हेयर रिमूवल क्रीम, और अभी जो हमने प्रीवियसली जितने भी एग्जाम्पल देखे वो सब उसके अंदर इंक्लूड कर सकते हैं हम। तो OTC ड्रग्स के अंदर क्या खास ध्यान रखना है, तो मोनोग्राफ और product specific pre market approval is required. कि प्री मार्केट अप्रूवल जो होता है कि आप FDA द्वारा जो प्री मार्केट अप्रूवल करवाते हैं उसकी यहाँ पे प्रॉपर ज़रूरत रहती है मोनोग्राफ्स के अकॉर्डिंग टू, कि जो आपके इंडियन फार्माकोपियाज है, ब्रिटिश फार्माकोपिया है, यूनाइटेड स्टेट फार्माकोपिया है, तो उनके according to proper pre market approval जो है यहाँ पे रिक्वायर होता है। जबकि क्वाजी COSMETICS के अंदर pre market approval is not require. यहाँ पे ऐसे कोई मार्केट अप्रूवल्स की ज़रूरत नहीं रहती। Pre market evaluation of safety and efficacy, यहाँ पे आपको प्री मार्केट इवेल्यूएशंस करना पड़ेगा। लाइक कॉस्मेटिक, लाइक समझो कि पैरासीटामोल को आप लॉन्च कर रहे हैं तो ज़रूरी है कि आपके पास प्री मार्केट इवेल्यूशंस हो अच्छे से, सेफ्टी प्रोफाइल्स हो कि जिससे कोई टॉक्सिसिटीज़ वगैरह ना हो, कोई साइड इफ़ेक्ट्स वगैरह ना हो पेशेंट्स के ऊपर। जबकि क्वाजी COSMETICS के अंदर no pre market evaluation of safety and efficacy. फिर बात करें OTC drugs की लाइक पैरासीटामोल्स वगैरह है तो must have to follow GMP regulations, कि उनको जीएमपी रेगुलेशन को फॉलो करना ही पड़ता है और इनको ऑलरेडी जीएमपी गाइडलाइंस को फॉलो करके जो है वो प्रिपेयर की गई होती है, जिससे कोई प्रॉब्लम्स वगैरह क्रिएट नहीं होते। फिर establishment and product must be registered with FDA। अब जैसे बात की कि एफडीए की जो हम बात करते हैं फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन, तो उनका प्रॉपर अप्रूवल ज़रूरी होता है, रजिस्ट्रेशन ज़रूरी होता है एंड प्रॉपर एफडीए द्वारा जो प्रमाणित किया जाता है उसके बाद ही वो ओवर द काउंटर उसको सेल कर सकते हैं। जबकि establishment and product not to be registered with FDA, यहाँ पे कोई एफडीए का ऐसा रजिस्ट्रेशन नहीं होता, जस्ट जो गवर्नमेंट होती है वहाँ पे वो गवर्नमेंट समझो कि प्रॉपर उसको अप्रूवल करती है वो मार्केट के अंदर, तो वो डायरेक्टली वहाँ पे अवेलेबल हो जाते हैं। फिर बात करें पांचवें पॉइंट के, तो serious adverse effect must be reported, like paracetamol को ओटीसी लेने के बाद, जेल्यूसिल को ओटीसी लेने के बाद कोई साइड इफेक्ट्स होती है तो उनका रिपोर्टिंग करने का प्रॉपर प्रोसीजर होता है कि जो फार्माकोविजिलेंस के अंदर आप स्टडी करते हैं उस तरह से। एंड यहाँ पे adverse event not required to be reported, यहाँ पे ऐसे कोई रिपोर्टिंग का जो है कोई ऐसा गाइडलाइन वगैरह प्रॉपर नहीं है कि जिससे OTC drugs के अंदर जो आप प्रॉपर फार्माकोविजिलेंस के अकॉर्डिंग टू जो एडवर्स ड्रग रिएक्शंस रिपोर्ट करते हैं। यहाँ पे जो लेबलिंग है OTC drugs का as per the regulation 21 CFR part 201 के अकॉर्डिंग टू किया जाता है, जबकि यहाँ पे cosmetic labelling regulation as per 21 CFR part 701 के अकॉर्डिंग टू किया जाता है। तो ये सब डिफरेंस है between the OTC and quasi cosmetics की। जो क्वाजी कॉस्मेटिक और उनके एग्जाम्पल आप याद रख लो कि जो प्रीवियस स्लाइड्स में हमने डिस्कस किए जितने भी अलग-अलग प्रोडक्ट्स कि विटामिन सी सीरम है, हेयर रिमूवल क्रीम्स वगैरह है, स्किन वाइटनिंग वगैरह के प्रिपरेशंस आते हैं, तो वो सभी के एग्जाम्पल है। जबकि पैरासीटामोल, एंटासिड सिरप, डाइक्लोफेनेक के समझो कि आप डायरेक्टली ओटीसी परचेज करते हैं, एज वेल एज एसिक्लोफेनेक्स के टैबलेट कोई परचेज करते हैं, एंटीमेटिक कोई आप ओटीसी परचेज करते हैं, तो वो सब जो है वो OTC drugs के अंदर इंक्लूड होंगे। तो ये था special lecture about the cosmeceuticals. PHARMAROCKS के जो लेक्चर्स नोट्स है वो एक्सेस करिए PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। Thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस करिए study material, test series, video lecture PHARMAROCKS के मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर। अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो डाउनलोड कर सकते हैं एंड्रॉयड एप्लीकेशन, आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। So good luck and all the best.